हलो स्टूदेंट्स आइम कल्पना मिश्रा एंड वल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल इस्टूदेंट्स आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं क्लास 9 साइस चैप्टर नमबर 11 वर्क अनेर्जी एंड पावर का कोश्च नमबर 17 तो कोश्च नमबर 17 आपका क्या ह है जो कि आपको क्या है कि आपकी जो एक कार है वो क्या कर रही थी मूव कर रही थी और उस कार का जो मास है ठीक है जब किलोग्राम दिया है इतनिस उसका क्या दिया हुआ है मास दिया है जो कार का मास है वो 1500 किलोग्राम है और वो मूव कर रहा है बाद में जाकर के मूव कि इतनी स्पीड से कर रही है 60 km पर ह की श्पीड से पूब कर रहा है और बाद में क्या हो गया है स्टॉप ने अब आपको कालकुलेट करना है वो को कि कार मूँ कर रही थी और उसके बाद जाकर कि क्या हो गई रुक गई तो सबसे पहले हमें क्या गिवन है हम इसको लिग देते हैं तो सबसे पहले हमारे पास देखो डाइग्राम के थुरू मैं आपको पहले वादाती हूँ फोर एक्सांपल यह हमारा पाथ था और यहां पर यह हमारी कार जो है मूव कर रही थी इसकी इसका जो मास था वो क्या है 1500 किलो ग्राम मूव करके वो यहां पर आ गया तो यह भी क्या हो गया इसका 1500 किलो ग्राम ठीक है वेक तो उसका सेम ही रा ना मास तो सेम ही रा अब क्या ह नीशिल विलोसीटी मिलचन गोता है यू और फाइनल विलोसीटी क्या होता है वि तो जो यू इनिशिल विलोसीटी थी उसको हम यू से करते हैं तो वह कितनी स्पीड से चल इनरजी किस में थी काइनिटिक एनरजी थी बाद भी किस में चेंज हो गयी पोटेंशल एनरजी में तब आपको बताए है कि नौकblowing कि इसको इसको जितना ना था इसमिर पीटिंगा किए थीषैने तो हम क्या लिखेंगे सबसे पहले हमने क्या करना है जो हमें मास इसमों कितन आपको दी है 15, sorry, initial velocity आपको दी है 60 km per hours, तो km per hours को हमने किसमे चेंज कर देना है? मीटर पर सेकेंड में, तो ये मैं बहुत बार आपको बता चकी हूँ कि मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए हम इसको किसे मल्टिप्लाई करेंगे? फाइव अपॉन 18 से मल्टिप्लाई कर देंगे, तो ये चेंज हो जाएगा, तो इसको चेंज करते हैं, ये मैं पहले 2 से काट रही हूँ, 2 थ्री जा 6 और 0 और 2 नाइन जा 18, अब 3 से चला जाएगा, 10 और 3 थ्री जा, ठीके, बाद में इसको कैल्कुलेट कर दो, कितना आगया, 50 अब पॉन 3, ये क्या हो गया, हमारा मीटर पर सेकेंड, ठीके, तो ये तो हमारी यू हो गई, वी हमें पता है, वी हमारी कितनी है, 0 है, अब हमें पता क्या करना है, चेंज इनर्जी, एनर्जी में कितना चेंज आया था, तो हम क्या लिखेंगे, चेंज, एनर्जी क्या थी, हमारे पास चेंज इनर्जी, मतलब एनर्जी में चेंज आया, तब ही तो वोक हुआ ना, तो ये हमारे पास किस में change आया था kinetic energy में change आया था तो जब change हम energy का लिखते हैं तो क्या लिखते हैं हम final velocity में से हम initial velocity को minus कर देंगे तो Kignetic energy तो हमारी car move कर रहे थी now कैसे move कर रही थी चल रही थी ना तो चल रही थी तो उसके कौन से energy थी उसके अंदर kinetic energy थी बाद में उसके अंदर potential energy आई तो energy कौन सी change हुई है हमारी kinetic energy change हुई है ठीक है तो kinetic energy में changes हम कैसे लेखेंगे half mv square minus half m u square क्या होगा हमारी final velocity में से initial velocity को क्या करना है आपने minus करना है तो हमारी change in energy आजाएगी कि हमने कितनी energy उसमें लगी है ठीक है तो अब यहाँ पर जो V है हमारे पास वो 0 था तो यह तो सारा को 0 ही हो जाएगा फिर minus half mass हमारे पास 1500 है U हमारे पास कितना है 50 upon 3 ठीक है यहाँ पर U square है इसलिए हमने इसको 50 upon 3 दो बार लिखना है उसके बार इसको calculate कर लेते हैं calculate करेंगे तो आपका क्या जाएगा यहां से cancel कर दो 313 35 15 और यह 00 और भी मतलब यह सारी आप calculation करोगे तो आप क्या जाएगी 208333.30 ठीक है